हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। कहाँ आप लोग आईफोन 13, 14 और 12 के पीछे पड़े हो फ्लिपकार्ट की सेल में, Amazon की सेल में? अगर सच्ची सैमसंग के फैन हो तो सैमसंग का यही फोन आप लेंगे, Samsung S23 FE fan edition, जिसकी हम Unboxing भी करने वाले हैं, रिव्यू भी करने वाले हैं, देखने वाले हैं इसमें क्या कुछ खास है, और आप जो बोलेंगे उस फोन के साथ इसको कंपेयर भी करेंगे। तो अपना कमेंट जो है नीचे ड्रॉप जरूर करना, और सैमसंग के फैन हो तो कसम खा लोगे यही फोन आप लेंगे। Samsung S23 FE latest launch हुआ है, आज ही आपने शायद सबके वीडियोस देखे होंगे, अपने पास भी आज ही आ गया है, हम भी आज इसका वीडियो बनाएंगे। बॉक्स को पीछे से देखेंगे तो यहाँ पे लिखी है इसकी एमआरपी जो कि है अस्सी हजार रुपए, लेकिन लॉन्च तो सैमसंग ने इसको साठ हजार रुपए में किया है, तो पता नहीं अस्सी हजार एमआरपी यहाँ पे क्यों लिखी है। एनीवेज यहाँ पे देख सकते हैं बैक साइड में इसका सील है, सामने इसकी फोटो है, जो कलर का फोन है वो कलर की फोटो है, और यहाँ पे इसकी सील कर लेते हैं हम फटाफट से ब्रेक। पेपर थोड़ा अच्छे क्वालिटी का सैमसंग ने यूज करना चाहिए, एक बार में फटता नहीं है सही से। और ये हमारा बॉक्स हो गया ओपन। यहाँ पे फोन जो है इसके अंदर रखा हुआ है, और इसके अलावा बॉक्स में कुछ नहीं, लेकिन बॉक्स के बॉटम में कुछ नहीं है, टॉप में बहुत कुछ है। तो क्या कुछ है इसके अंदर देखेंगे तो इसके अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स है, टाइप सी केबल है, और ये सिम इजेक्टर पिन। फोन जो है इस टाइप के पेपर में इन्होंने दिया है, इसको पुल करके खोल लेते हैं। S23 FE हाथ में लेते ही फील हो रहा है मुझे इसका भारी भरकम वेट जो कि है 200 ग्राम से भी ज्यादा, और ये इसको एक प्रीमियमनेस की फील जरूर देता है। बैक देखेंगे तो इसका यहाँ पे कंप्लीटली ग्लास का बना हुआ है, और ये जो है मिंट कलर में फोन है, दो तीन कलर्स और भी इसमें आते हैं। साइड्स भी टच एंड फील में अच्छे हैं, एल्यूमिनियम के बने हैं, और ओवरऑल फिट और फिनिश जो है फोन की काफी आपको अच्छी देखने मिलेगी। सिम ट्रे यहाँ पे ऊपर टॉप में दिया है, और इसके अंदर आप दो सिम कार्ड लगा सकते हैं, कोई मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं है, तो या तो वन ट्वेंटी एट जीबी लेना है या तो टू फिफ्टी सिक्स आपने, और पांच हजार बढ़ के टू फिफ्टी सिक्स लेंगे तो ही समझदारी, लेकिन कितनी समझदारी पूरा वीडियो देखने के बाद डिसाइड करना। फोन में डुअल स्पीकर भी आते हैं, एक बॉटम में टाइप सी पोर्ट के साइड में और एक दूसरा ईयर पीस में। और S23 FE जो है ये I P sixty eight certificate के आता है, तो डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट है, पानी में भिगा सकते हैं आप इसको। सब कुछ अच्छा लगा मुझे इसकी Build क्वालिटी में, सिवाय इस पावर बटन के, जो कि अगर आप यहाँ से प्रेस करेंगे तो यहाँ से नीचे की तरफ प्रेस होता है, ऊपर वाला पार्ट ऊपर रहता है, और ऊपर से प्रेस करेंगे तो ऊपर वाला पार्ट प्रेस होता है, नीचे वाला जो है ऊपर ही रहता है। तो ये थोड़ा सा फ्लिम्जी लगता है मुझे। अब S23 FE के Display के बारे में बता देता हूँ आपको। 6.4 इंचेस का full HD plus dynamic AMOLED 2x display मिलता है। एमोलेड Display तो है, लेकिन Display का रेजोल्यूशन इतना खास नहीं है, और इस प्राइस पॉइंट पे आपको कंपटीशन में ज्यादा रेजोल्यूशन वाला Display जरूर देखने मिलता है, लेकिन एमोलेड होने की वजह से Display की क्वालिटी अच्छी है। Display की जो पीक ब्राइटनेस है आउटडोर्स में वो 14-15 निट्स की है, तो आपको आउटडोर विजिबिलिटी में प्रॉब्लम नहीं आएगा इसमें। इसमें आपको 120 हर्ट्ज का एडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिलता है, तो स्क्रोलिंग वगैरह जो है इस Display में काफी आपको स्मूथ देखने मिलेगी। लेकिन जो इस Display में सबसे बुरी बात है वो है इसके मोटे मोटे बेजल्स, बहुत मोटे बेजल्स आपको यहाँ पे देखने मिलते हैं, देख सकते हैं आप तीनों साइड पे, और चिन तो कुछ ज्यादा ही मोटी दी हुई है। यूनिफॉर्मिटी नहीं होने की वजह से इसका प्रीमियमनेस जो है Display का खत्म हो जाता है। अगर इसके Display के बेजल्स को मैं एक रेफरेंस के तौर पे आईफोन 12 के साथ कंपेयर करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने मोटे बेजल्स है इसके अंदर, और आईफोन 12 में तो यूनिफॉर्मिटी एटलीस्ट बॉटम चिन में, इसमें वो भी आपको देखने नहीं मिलेगी। लेकिन इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि आप इसके फैन है और ये आपके लिए निकाला गया फैन एडिशन है। इस फोन में आपको डुअल Speakers मिलते हैं, जैसे पहले मैं आपको बताया था, तो इसकी स्पीकर की जो लाउडनेस है वो टेस्ट कर लेते हैं। और एक कोई भी फ्लैगशिप डिवाइस जो होता है, अच्छे क्वालिटी के Speakers वाला डिवाइस होता है, वो 85 से 90, 91 डेसिबल्स तक आउटपुट देता है। इसका देखते हैं कितना है।
तो 91 डेसिबल का आउटपुट इसने दिया है जो कि बहुत अच्छा है और एक्चुअल में इस चीज को मैं अप्रिशिएट करता हूं क्योंकि 15 प्रो मैक्स में इतना आउटपुट निकल के आता है। इन डिस्प्ले Fingerprint scanner दिया है जो कि काफी अच्छा है, फास्ट एंड एक्यूरेट है, कोई प्रॉब्लम मुझे इसमें बिल्कुल भी नहीं आया। और क्योंकि मैं फोल्ड फाइव भी इस्तेमाल करता हूं तो मुझे एक अच्छे Fingerprint scanner की कदर भी पता है। इसमें साइड माउंटेड दिया है जो कि इतना मजेदार नहीं है, इन डिस्प्ले वाला बेटर रहता है। S23 fe के अंदर आपको एक्सिनोस 2200 प्रोसेसर देखने मिलता है और आठ जीबी का रैम के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी का और टू फिफ्टी सिक्स जीबी के दो स्टोरेज वेरिएंट्स मिलते हैं। आठ जीबी का रैम एंड्रॉइड के हिसाब से और One ui के हिसाब से बहुत ज्यादा तो नहीं है, लेकिन ठीक है, आपका काम हो जाएगा। लेकिन इसका प्रोसेसर कितना पावरफुल है वो तो आपको पता होना चाहिए, इसलिए Benchmarks बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Benchmarks के लिए मैं इस्तेमाल करता हूँ गीकबेंच सिक्स का, क्योंकि हम क्रॉस प्लेटफॉर्म कंपैरिजन कर सकते हैं, मतलब एंड्रॉइड का आईफोन के साथ भी कर सकते हैं, उसमें एंड्रॉइड में नहीं कर सकते। और मैं एक एंड्रॉइड फोन के साथ भी इसको कंपेयर करके आपको बताऊंगा तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें जो चिपसेट दिया है वो कहाँ पे रैंक करता है। S23 fe का सिंगल और मल्टी कोर स्कोर देख सकते हैं आप सीपीयू में। और यही चीज अगर हम कंपेयर करें इससे दस से बीस हजार सस्ते मिलने वाले नथिंग फोन टू के साथ, तो यहाँ पे देख सकते हैं नथिंग फोन टू जो है इसके सामने पावरफुल है। और चार साल पुराने आईफोन 11 से कंपेयर कर लूं जो शायद नया आपको पच्चीस हजार में देखने मिल जाएगा, सेकंड हैंड तो बीस हजार में मिलता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आईफोन 11 भी इससे ज्यादा पावरफुल है। ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन को तो मैं बीच में लाना भी नहीं चाहता। लेकिन जीपीयू के मामले में S23 fe जो है ये नथिंग फोन टू से बेटर परफॉर्म करता है, लेकिन आईफोन 11 के सामने धूल चाटता है। तो गेमर्स के लिए बिल्कुल भी ये फोन नहीं है, समझ लीजिए। फिर भी हम इस पे Gaming टेस्ट करके जरूर देखेंगे। S23 fe पे हम लोग आउटडोर में फोटोज वीडियोस लेने आए थे, लेकिन एक चीज मैंने यहाँ पे ऑब्जर्व किया वो बता देता हूँ आपको कि ये फोन ओवर हीट होता है। एक्सिनोस का प्रोसेसर आप जानते ही है ओवर हीटिंग के लिए फेमस है, and this is no different. यहाँ पे आउटडोर में बहुत ज़्यादा कोई हीट नहीं है, 28, 29 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होगा, धूप है थोड़ी, और ये फ़ोन ओवर हीट हो रहा है। तो ये बात का ध्यान रखना कि ये एक हीटिंग मशीन भी है, तो पोर्टेबल हीटर का काम भी कर सकता है। गाइस मैंने इस पे पबजी खेल के देखा तो स्मूथ और एक्सट्रीम आप इस पे खेल सकते हो और मीडियम रख के आप जो है एचडीआर तक इस पे गेम खेल सकते हो। अल्ट्रा एचडी इस पे अवेलेबल नहीं है। और स्मूथ और एक्सट्रीम में अगर Gaming परफॉर्मेंस की आप बात करें तो मुझे इतना कोई खास लगी नहीं है। कांस्टेंट 60 एफपीएस वाली आपको Gaming नहीं मिलेगी, थोड़ा सा चॉपीनेस है, हल्का सा जो है आपको लैग वगैरह टाइप का देखने मिलेगा। और Gaming के दौरान फोन काफी हीट भी हो जाता है, तो इतना कुछ खास नहीं है ये फोन Gaming के लिए। S23 fe के अंदर आपको four thousand five hundred M H capacity की Battery मिलती है, 25 वॉट की चार्जिंग मिलती है और वायरलेसली भी आप इसको चार्ज कर सकते हैं। गाइस जो चिपसेट इसके अंदर दिया है इन्होंने और जो Battery कैपेसिटी है वो मेरे हिसाब से ज्यादा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि थोड़ा इसमें ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम है। एक्सिनोस के चिपसेट आपको पता ही है ओवर हीटिंग के लिए फेमस है। आउटडोर भी मैंने जैसे बताया आपको कि फोटो वीडियो लेने गया था तो काफी हीट हो गया था फोन। और four thousand five hundred M H capacity इस फोन के लिए जो है मुझे कम लग रही है फिलहाल तो। लॉन्ग टर्म यूजेज में पता नहीं कुछ परसेप्शन चेंज हो सकता है, मेरा अलग एक्सपीरियंस आ सकता है, लेकिन अभी फिलहाल मैं बोलूंगा काफी कम है इसकी Battery कैपेसिटी जो इसमें प्रोसेसर दिया है उसके हिसाब से। बाकी वायरलेस टेक्नोलॉजी पूरी इसमें आपको मिल जाती है, एनएफसी है, वाईफाई सिक्स ई है और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री है, तो इस मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है सैमसंग ने। अब बात करते हैं इस कैमरास की, तो यहाँ पे रियर में तीन कैमरास दिए हैं, पचास मेगापिक्सल का मेन, ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 10 मेगापिक्सल का telephoto zoom lens. Telephoto 3x वाला है और फ्रंट फेसिंग Camera जो है इसके अंदर दिया है 10 मेगापिक्सल का। सभी कैमरास इस बार 4K 60 FPS record कर सकते हैं इस फोन में, लेकिन ये ऐसी कोई खास बात नहीं है। बहुत सारे वीडियोस में आपने देखा होगा सभी कैमराज में 4K 60 FPS दिया है तो बहुत बड़ा काम कर दिया, सिर्फ फ्लैगशिप लेवल के फोन में आता है। ये हमारा चार पांच साल पुराना जो आईफोन 11 है इसके भी सभी कैमराज 4K 60 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हैं। और 8K 24 भी दिया है जिसमें मैं बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मुझे पता है उसकी क्वालिटी कैसे निकल के आती है। तो चलिए मेन जो चीज है उसको चेकआउट कर लेते हैं, Camera कैसा है इसका। ये वीडियो S23 FE के फ्रंट फेसिंग Camera की 4K 30 FPS में। वैसे ये फोन जो है 4K 60 FPS भी रिकॉर्ड कर सकता है अपने सभी कैमरा से, लेकिन मैं प्रोजेक्ट के जो फ्रेम रेट है उसको मैच करने के लिए इसको 30 FPS पे रखता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके का व्यू आपको देखने मिलेगा। पीछे कोई बादल वादल नजर आ रहे हैं क्या आपको? ये कम्प्लीटली ब्लोन आउट है, वो आप बताना। और ऐसा मुड़ जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए आपको बादल नजर आ रहे हैं, मतलब आसमान में बादल है। आवाज़ कैसी आ रही है बताइए। और अभी मैं वॉक करता हूँ इसको लेके तो आपको समझ में आ जाएगा कि स्टेबलाइजेशन जो है इसके अंदर कैसा दिया है, अगर आप इससे व्लॉग करना चाहते हो तो। फ्रंट फेसिंग Camera से अगर आप व्लॉग करने की सोच भी रहे हो गाइस तो ये फोन से कोसों दूर रहना है आपको, क्योंकि बहुत ही घटिया क्वालिटी की वीडियो ये निकाल रहा है। जब मैंने इसको अपने मैकबुक में ट्रांसफर किया तब मुझे समझ में आया कि कितनी खराब क्वालिटी की वीडियो निकाल सकता है और 4K के नाम पे कंप्लीटली धब्बा है इसका फ्रंट फेसिंग Camera का वीडियो। लेकिन ऑडियो क्वालिटी बुरी नहीं है इस फोन की, अच्छी ऑडियो निकाला है इसने। ये आप मुझे देख रहे हो S23 FE के रियर फेसिंग Camera से। धीरे धीरे पीछे चलते रहे तो आप मेरी आवाज़ पे ध्यान देना, आवाज़ जो है किस टाइप की आपको देखने मिल रही है और नज़ारा देख सकते हैं आप कैसा आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। तो ये इसके Camera की क्वालिटी है 4K 30 FPS पे, 8K 24 FPS भी ले सकता है, लेकिन इतनी यूजेबल फुटेज रहती नहीं है। मैं इस साइड पे मुड़ जाता हूँ तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं, जब धूप आ रही है तो आपको यहाँ पे कैसा नज़ारा देखने मिल रहा है। बाकी ऑडियो पे ध्यान जरूर देना आप लोग। और रियर फेसिंग Camera में मुझे लगा था कि थोड़ा बेटर तो वीडियो निकल के आएगा, लेकिन जैसे आप देख सकते हैं कुछ भी ढंग की वीडियो जो है 4K 30 FPS में ये फोन जो है निकाल नहीं सकता। 8K अच्छा हुआ मैंने लिया नहीं, वरना मेरा टाइम भी बर्बाद होता और आपका भी टाइम बर्बाद होता। तो यहाँ पे आप क्वालिटी जो है देख सकते हैं, बिल्कुल भी जो है मुझे इसकी क्वालिटी पसंद नहीं आ रही है। बाकी कंपेरिजन वगैरह में आप जब देखेंगे दूसरे फोन के साथ तो आपको और ज्यादा समझ में आएगा। बिल्कुल भी मीडियोकर क्वालिटी आप बोल सकते हो, प्राइस के हिसाब से बिल्कुल क्वालिटी सही नहीं है इसकी। ट्रिपल Camera तो दिया है इस फोन के अंदर, लेकिन लेंस स्विचिंग के टाइम पे देखिए 4K 30 FPS में वीडियो ले रहा हूं मैं। जब अल्ट्रा वाइड से मैं 1x पे जाता हूँ, 3x पे जाता हूँ तो पूरी जो वीडियो है वो डिस्टॉर्ट हो जाती है। और इस टाइप की वीडियो आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते एक फोन से जिसकी कॉस्ट 60 या 65,000 जो है सैमसंग ने रखी है। स्टेबलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ खास इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, लेकिन फिर भी पहले के सैमसंग के इस रेंज के फोन से काफी इंप्रूव्ड है, तो ठीक ठाक बोल सकते हो आप इसको। और सुपर स्टेडी मोड इसके अंदर है जिसमें स्टेबलाइजेशन आपको स्लाइटली बेटर दिखेगी क्योंकि मैं रन कर रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन जो वीडियो है उसकी क्वालिटी फुल एचडी पे ही ये रिकॉर्ड कर पाता है, उसके ऊपर नहीं जा सकता। 10 मेगापिक्सल की सेल्फीज आप इससे निकाल सकते हो और काफी वॉश्ड आउट सी फोटो जो है यहाँ पे निकल के आई है, मुझे पसंद नहीं आई इस फोन की सेल्फी ऑनेस्टली स्पीकिंग। अगर पोर्ट्रेट मोड की बात करूं तब भी यहाँ पे कुछ खास काम नहीं किया इस फोन ने, लेकिन हाँ एज डिटेक्शन अच्छा है और जो बैकग्राउंड और फोरग्राउंड के अंदर डिफरेंस है वो अच्छे से मेंटेन किया है इसने। अभी अल्ट्रा वाइड वाली फोटो आप देख सकते हो, अच्छी फोटो मैं बोल सकता हूँ इसको, लेकिन बहुत ज्यादा डिटेल्स इसके अंदर है नहीं। वन एक्स वाली फोटो जो है वो ठीक निकल के आई है, इतनी कोई इंप्रेसिव नहीं है, लेकिन थ्री एक्स वाली फोटो थोड़ी सी अच्छी लगती है, वो टेलीफोटो जूम लेंस वाला जो इफेक्ट है वो अच्छा लगता है देखने में। Portrait photo rear facing camera से ये फोन अच्छे निकाल लेता है। वन एक्स पे ली गई ये पोर्ट्रेट फोटो देख सकते हैं आप। उसके बाद ये जो है टू एक्स वाली है और उसके बाद ये वाली जो है थ्री एक्स वाली है। तो बैकग्राउंड ब्लर जो है काफी अच्छा करता है और एज डिटेक्शन सैमसंग के फोन में काफी अच्छा निकल के आता है और काफी महंगे फोन को भी टक्कर दे सकता है ये फोन इस मामले में। मेन कैमरा से 50 मेगापिक्सल की फोटो भी ले सकते हो और जब आप इसको जूम इन करके देखेंगे तो अच्छे खासे डिटेल्स आपको यहाँ पे नजर आएंगे क्योंकि ज्यादा रेजोल्यूशन है इसके पास। मैक्रो फोटोग्राफी में ये फोन मुझे कुछ ज्यादा इंप्रेसिव लगा नहीं, एक डिस्टेंस से ठीक ठाक फोटो ले सकता है लेकिन काफी नजदीक जाएंगे तो फोटो जो है डिस्टॉर्ट हो जाती है, ब्लर हो जाती है। तो देखा आपने गाइस, कैमरा के मामले में ये फोन जो है बिल्कुल भी वाहियात है, बिल्कुल भी बेकार से कैमरा इसके अंदर दिए हुए है। आपको अगर आप कैमरा के बारे में सोच के ये फोन को लेना चाह रहे हो तो बिल्कुल भी आपको इसमें मजा नहीं आएगा। हाँ, अगर आप फैन हो और फैन एडिशन फोन लेना है तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला इसमें। और मैं कैमरा के बारे में इतना कॉन्फिडेंटली इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि गाइस एक तो एक्सपीरियंस है अपने को दूसरे फोन का भी, और सिमिलर प्राइस रेंज में मिलने वाले फोन के साथ मैंने इसको कंपेयर भी किया है, जिसके कैमरा कंपैरिजन और फुल कंपैरिजन की वीडियो आपको बहुत जल्द देखने मिलने वाली है, वो है आईफोन 14। तो इसके सामने 14 कैसा परफॉर्म करता है, ये कैसा परफॉर्म करता है सेम प्राइस पॉइंट पे, मुझे पता है, इसलिए मैं इतने अच्छे से आपको बता पा रहा हूँ। और ये मेरा verdict जो है, ये आप अगर यकीन नहीं होता तो फोन खरीद के खुद टेस्ट करके देख लेना। अब यहाँ पे एक चीज इस फोन के अंदर बहुत अच्छी है, वो है यहाँ पे सैमसंग का One ui। तो इसके अंदर फीचर्स वगैरह आपको काफी अच्छे देखने मिलते हैं। मुझे One ui personally बहुत ज्यादा पसंद है। एंड्रॉइड साइड पे कॉल रिकॉर्डिंग हो या कोई और चीज हो, बहुत अच्छे से आप कर सकते हो। तो इसमें डेफिनेटली ये फोन काफी अच्छा है। और आखिर में बात करते हैं दोस्तों Pricing के बारे में और verdict के बारे में। Pricing देखिए, ये जो फोन है वन ट्वेंटी एट जीबी वाला, इसकी प्राइस है साठ हजार रुपए और टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाले की प्राइस है sixty five thousand rupees. H D F C का कार्ड है अगर आपके पास तो आपको टेन थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट मिलेगा सैमसंग की वेबसाइट पे, और एक इसके साथ फ्री केस भी मिलेगा ढाई हजार रुपए का, जो कि मुझे अभी तक इन्होंने डिलीवर नहीं किया और ये वीडियो देखने के बाद शायद देंगे भी नहीं। लेकिन अगर आपके पास कार्ड नहीं है तो ये फोन जो है बहुत ज्यादा महंगा है, और कार्ड है तब भी ये फोन जो है मुझे बहुत ज्यादा महंगा लगा। पचास या पचपन हजार रुपए के लिए फोन में कोई भी ऐसी चीज मुझे खास नहीं देखने मिली, ना परफॉर्मेंस अच्छा है, ना ही कैमरा अच्छा है, ना ही Display कोई खास है। तो आप सोच लीजिए, अगर आपको ये फोन लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप जाके परचेस कर सकते हैं। बाकी आप बताइए आपको कैसा लगा सैमसंग का S23 FE, जो भी आप सोचते हैं मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.